Welcome to the Yasir Ali Classes. और आज हम आप लोगों के सामने एक इतना शानदार इनिशिएटिव लॉन्च कर रहे हैं जिसमें Class 6 का एंट्रेंस पूरा का पूरा YAC channel, channel पर हम आप लोगों को पढ़ाएंगे। ठीक है, देखिए Class 6 का जो एंट्रेंस है मैं उसके रिगार्डिंगली आप लोगों से बात कर रहा हूं, क्योंकि उसकी जो एक्सपेक्टेड डेट थी वो अब बिल्कुल क्लियर हो चुकी है। और आज हमारे पास में पूरी की पूरी डेट हमको मालूम है एग्जाम की कि वो 19 जून 2022 के अंदर एक्चुअली में कंडक्ट होगा, जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और, अ, कंडक्ट कराएगी। और उसके अलावा जो JMI है, नवोदय है, ठीक है, उसकी डेट्स आपको अलग आएंगी जो वक्त वक्त पर आपको इन्फॉर्म करते चले जाएंगे। देखिए मेरा सबसे बड़ा मोटिव क्या है कि आप लोग एक परफेक्ट गाइडेंस के साथ में, परफेक्ट मेंटरशिप के साथ में अच्छे तरीके से पढ़ सकें और अपने एंट्रेंस की प्रिपरेशन को कर सकें। YAC आप लोगों के साथ में कदम से कदम मिलाकर चलेगा और आप लोगों को इस चीज का ज्ञान करवाएगा और आपको बताएगा एक एक चीज कि किस तरीके से आपको एंट्रेंस को क्वालिफाइड करना है, किस तरीके से आपको एंट्रेंस में आगे बढ़ना है। ये सारी की सारी चीजें जो हैं वो आपको समझाई जाएंगी YAC पर। ठीक है, देखिए सबसे बड़ा मसला यहां पर क्या होता है, मैं आपको एक चीज बताता हूं। बच्चे क्या सोचते हैं कि दो चीजें बच्चे सोचते हैं, या तो बच्चे एंट्रेंस कंपटीशन को बहुत ज्यादा हाई ले जाते हैं, ये सोचकर बैठ जाते हैं कि हमसे होगा नहीं, हम कर नहीं सकते, हम कर नहीं पाएंगे। या फिर बच्चे क्या काम करते हैं कि उसको बहुत ज्यादा लाइटली ले जाते हैं, बहुत ज्यादा पोलाइट ले जाते हैं कि हाँ भाई ठीक है एंट्रेंस है कर लेंगे, देखा जाएगा, हो जाएगा। ये सारी चीजें नहीं होती हैं। एंट्रेंस वांट्स सिंसियरिटी, पंक्चुअलिटी, ये बात ध्यान रखना। जिस स्टूडेंट के अंदर सिंसियरिटी नहीं है, पंक्चुअलिटी नहीं है, ठीक है, वक्त पर काम करने की क्षमता नहीं है और हार्ड वर्किंग नहीं है, वो एंट्रेंस कभी नहीं निकाल सकता है। फर्स्टली अगर आप लोग इतने बड़े हो कि आप Class 6 की एंट्रेंस की प्रिपरेशन अगर कर रहे हो तो आपको ये देखना है कि भाई आपको एक स्पेसिफिक टाइम, मेरे हाथ की तरफ देखिए, मैं आपसे नहीं कह रहा कि आपको 8 घंटे पढ़ना है, आपको 10 घंटे पढ़ना है, आपको 15 घंटे पढ़ना है, आपको एक स्पेसिफिक टाइम, जिस टाइम में क्रिस्टल क्लियरिटी के साथ में आपका पूरा का पूरा जो सिलेबस है जो हम यहां पर करा रहे हैं, मैथ्स वाले सर आपको मैथ्स कराएंगे, ठीक है, जो लैंग्वेज वाले सर हैं वो आपको लैंग्वेज कराएंगे, यहां पर मैं आप लोगों को साइंस करा रहा हूं, ठीक है, साइंस में भी मैं आपको 2 सब्जेक्ट कराऊंगा, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, ठीक है। उसके बाद में जब वो टीचर्स कराएंगे और हम जो आपको साथ में कराएंगे, एक एक चीज की वेल मेंटेन कॉपी को मेंटेन करना है और एक एक चीज आपको पढ़नी है।
अब ऐसा नहीं कि आप हिलने का, हिल, हिल कर बैठ रहे हो, उसको आ, मतलब रट्टा उसका लगा रहे हैं, ऐसा नहीं करना है। आपको समझ कर पहले आपको लेक्चर को देखना है हमारे, उसके बाद में आपको क्या काम करना है, अपने नोट्स बनाने हैं। और आप वहीं जहां पर आप लेक्चर्स देख रहे हैं उस लेक्चर्स में ही आपको क्या काम करना है, नीचे कमेंट सेक्शन में आप मुझसे कोई भी सवाल पूछ सकते हैं, नीचे कमेंट सेक्शन में आप कुछ भी मुझसे कोई भी चीज़ पूछ सकते हैं। देखिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, हमारा जो मोबाइल ऐप है Yasir Ali Classes का, ठीक है, वहां पर हमने इस कोर्स को लॉन्च कर रखा है प्रीपेड में, ठीक है। वहां पर आपको लाइव चैटिंग चैटिंग मिलेगी, ठीक है, live interactions with the teachers मिलेंगे, रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिलेंगे, ठीक है, और आपको mostly of the objective questions और previous ईयर्स के क्वेश्चंस आपको वहां पर मिलेंगे इस जगह पर। ये एक ऐसा इनिशिएटिव है जो शायद ही अलीगढ़ में कभी किसी ने लिया होगा, जो YAC ने लिया है आप लोगों के लिए, ठीक है। देखिए हम यहां पर एक्चुअली में मैं आपको पूरा पूरा मसला बताता हूं, इस पूरे की पूरा इसकी पूरी केस स्टडी बताता हूं। हमारा मकसद सिर्फ एक छोटा सा है कि आप लोगों का सिलेक्शन एक अफोर्डेबल अमाउंट में एक्चुअली निकलना चाहिए। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? अब देखिए मैं अगर आपको एक चीज बताता हूं, यहां पर हमारे पास में एक चीज सबसे ज्यादा हम लोग सोचते हैं कि ये चीज हमसे नहीं होने वाली है या वो चीज हमसे नहीं होने वाली है, ठीक है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। एवरीथिंग आप कुछ भी कर सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता है, बस आपको करने की चाह होनी चाहिए। कहते हैं ना, अल्लामा इकबाल ने क्या कहा था, अल्लामा इकबाल कहते हैं कि गर हिम्मत करे तो क्या नहीं इंसान के बस में, यह है कम हिम्मती जो बेबसी मालूम होती है। तो आप परेशान मत होइए, आप चीजों को बिल्कुल भी निगेटिव वे में मत लेकर जाइए। एक्चुअली में क्या होता है कि देखिए मैं आपको हर एक चीज बता रहा हूं, यहां पर समझा रहा हूं मैं यहां पर कि क्या क्या चीजें हैं और क्या क्या चीजें आप करने वाले हैं। देखिए मैं आपको बताता हूं कि जो आपका पूरा का पूरा सिलेबस सिलेबस है Class 6 का, वो तीन स्ट्रीम्स के अंदर इन लोगों ने तोड़ा है, ठीक है। तीन स्ट्रीम्स के अंदर सब डिविजिबल है, मैथ्स के अंदर, साइंस के अंदर और लैंग्वेज के अंदर, ठीक है। तो मैथ्स के अंदर थर्टी क्वेश्चंस जो हैं वो एक्चुअली जो है आपके पास में थर्टी क्वेश्चंस मैथ के हैं, ठीक है, थर्टी क्वेश्चंस आपके साइंस के हैं, थर्टी क्वेश्चंस, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस आपके लैंग्वेज के हैं। तो thirty plus thirty, sixty questions plus twenty five, यानी कितना हुआ 85 क्वेश्चंस जो हैं वो आप लोगों के पास में है रिटन टेस्ट में। ये बात ध्यान रखिएगा, ये जो क्वेश्चंस हैं वो कैसे हैं, रिटन टेस्ट के क्वेश्चंस हैं, ठीक है, रिटन टेस्ट के क्वेश्चंस हैं। 85 क्वेश्चंस आप लोगों के पास में होंगे रिटन टेस्ट में,
इसकी गाड़ी से मेरे पास ले लिया उनकी खराब चल रही है।
ठीक, 85 क्वेश्चंस। अब देखिए सबसे बड़ा मसला क्या है, आप लोगों को मैथमेटिक्स YAC पर कराएंगे, आप लोगों को साइंस YAC पर कराएंगे, आप लोगों को लैंग्वेज YAC पर कराएंगे, हर एक चीज YAC पर कराएंगे। तो सर आप क्या करेंगे, आपको क्या करना है? आपको सिर्फ एक काम करना है, आपको सिर्फ पढ़ाई करनी है, मन लगाकर पढ़ाई करनी है, हार्ड वर्किंग तरीके से पढ़ाई करनी है, इतना अच्छा देना है, अपना बेस्ट देना है, ठीक है। ये हमारी गारंटी है कि हम आपको बता रहे हैं बायोलॉजी, केमिस्ट्री के अंदर और मैथमेटिक्स के अंदर अगर आप मेहनत करते हैं उस जगह से कि हम as it is as 25 to 28 questions आपको नोट्स में दे, दे देंगे। बस आप भी प्रिपेयर्ड रहिए अपने एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए। देखिए पूरा का पूरा जो पे, पेपर पैटर्न है वो साइंस का जो सिलेबस है, एक्चुअली आप लोगों ने पहली बार सुना होगा कि फिजिक्स क्या होती है, बायोलॉजी क्या होती है, केमिस्ट्री क्या होती है। अब इतना दिमाग पर, छोटे से दिमाग पर जोर डालने की जरूरत नहीं है, सारी चीज़ों के लिए हम यहाँ पर मौजूद हैं, ठीक है। आपको क्या काम करना है, आपको सिर्फ ये समझना है कि आपको तीन सब्जेक्ट के टीचर्स हैं आपके पास में, एक बायोलॉजी के हैं, एक फिजिक्स के हैं, एक केमिस्ट्री के हैं, जिसमें से आपके पास में, हमारे पास में ये जो चीज़ है बायोलॉजी और केमिस्ट्री, ये पढ़ाऊंगा मैं, ठीक है, ये आपको मैं पढ़ाऊंगा। देखिए बायोलॉजी का जो सिलेबस है हमारे पास में, बायोलॉजी का सिलेबस है, सबसे पहला चैप्टर है रिप्रोडक्शन इन प्लांट, हम प्लांट की रिप्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे। सेकंड चैप्टर है डिफरेंट लाइफ स्टाइल, ठीक है, सेकंड चैप्टर है different life style. Different life style का मतलब क्या है कि अलग अलग माइक्रोब्स, अलग अलग लोग, अलग अलग जानवर, जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं पूरी की पूरे वर्ल्ड पर, पूरी की पूरी डाइवर्सिटी में वो किस तरीके से रहते हैं उसके बारे में मैं आपको समझाऊंगा। थर्ड चैप्टर है आपका air around, air all around us, ठीक है, हमारे पूरे एतराफ में, हमारी पूरी की पूरी सराउंडिंग के अंदर जो एयर है हम उसके बारे में आपको बताएंगे, ठीक है। Nervous system and sense organ के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि आपका जो दिमाग है वो किस तरीके से काम करता है और जो आपके सेंस ऑर्गन है वो किस तरीके से काम करते हैं। उसके बाद में हम डिस्कस करेंगे स्केलेटन सिस्टम के बारे में। स्केलेटन सिस्टम किसको बोलते हैं? स्केलेटल सिस्टम बोलते हैं हमारी पूरे के पूरे हड्डियों के बारे में, पूरे खांचे के बारे में, और जो पूरा का पूरा ढांचा है हमारा, पूरा का पूरा जो कंकाल है उसके बारे में। फिर उसके बाद में हम बात करेंगे फूड हेल्थ के बारे में। फूड हेल्थ समझते हो ना, खाने की साफ सफाई के बारे में कि किस तरीके से हम खाने को कित, किस तरीके से प्रिपेयर करा जाए, कौन सा खाना प्रिपेयर करा जाए, क्या काम किया जाए जिससे कि एक्चुअली में हमको, हम हेल्दी रहें फूड के जरिए। उसके बाद में सेफ्टी एंड फर्स्ट एड, किस तरीके से हम सेफ्टी बरत सकते हैं और फर्स्ट एड ले सकते हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए कि सबसे पहले तो सेफ्टी करनी है किसी भी अनवांटेड चीज़ से, अनडिजायरेबल चीज़ से कि भाई जिससे हमें नुकसान हो रहा है, अगर किसी वजह से हो जाती है तो फिर फर्स्ट एड सबसे पहले हम क्या करेंगे इस बारे में पढ़ेंगे। फूड्स एंड शेल्टर, किस तरीके से खाना बनता है और किस जगह पर रखा जाता है उसके अंदर पढ़ना है। देखिए बात करते हैं फिर फिजिक्स की। फिजिक्स में दो चैप्टर्स आ जाते हैं। फिजिक्स में हमारे पास में दो चैप्टर्स आ जाते हैं, एक तो आ जाता है आपका मून और एक आ जाता है आपका सिंपल मशीन, ठीक है। एक आ जाता है आपका मून और दूसरा आपके पास में आ जाता है सिंपल मशीन, ठीक है। बात करते हैं केमिस्ट्री की, तो केमिस्ट्री में वाटर के बारे में पढ़ेंगे, रॉक मिनरल्स और स्टेट्स ऑफ मैटर के बारे में पढ़ेंगे। एक एक चीज मैं आपको समझाने वाला हूं, ध्यान रखिएगा। बातें समझ में आ रही है ना बच्चा कि आखिरकार मैं आप लोगों से क्या कह रहा हूं? Is it clear to everybody?
देखो मैं फिर एक, एक चीज बताता हूं, देखो मैं बार-बार इस चीज को चीख चीख के कह रहा हूं कि nothing is impossible in this world.
आपको व्हाट्सएप
इस दुनिया में कुछ भी ऐसा नहीं है कि जो इम्पॉसिबल है।
मेरे ये जो मिलेगी आपको व्हाट्सएप नंबर ये नंबर नंबर मैसेज
आप इम्पॉसिबल को भी पॉसिबल बना सकते हैं। वो कहते हैं ना कि मैं नामुमकिन को भी मुमकिन कर सकता हूं, नामुमकिन का ना काट कर, यानी इम काट कर मैं उसको बिल्कुल खत्म कर सकता हूं।
nine zero nine zero
बातें समझ में आ रही हैं कि नहीं आ रही हैं? Is it clear to everybody? देखिए आगे चलते हैं, बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की कि आखिरकार किस तरीके का सिलेक्शन प्रोसेस ये लोग, अ, यहाँ पर मेंटेन कर रहे हैं।
five
तो देखिए यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसेस ले रहे हैं ये 85 नंबर का तो ले रहे हैं रिटन टेस्ट और 15 नंबर का ले रहे हैं ये इंटरव्यू टेस्ट, ठीक है। तो इन दो इस तरीके से इंटरव्यू के लिए वही लोग जाएंगे आगे <coughs> जो रिटन क्वालिफाई करेंगे, ठीक है। तो आपका पहले चीज रिटन क्वालिफाइड करना है, तो आपको क्या करा, इंटरव्यू और रिटन, तो कितना हुआ टोटल, टोटल 100 मार्क्स हो गए। 100 मार्क्स में जो मेरिट बनती है वो इस लिहाज से बनती है कि आपका इंटरव्यू में जो सबसे लोग आगे आएंगे, ठीक है, जिनके मार्क्स अच्छे होंगे, जिनके मार्क्स सबसे ऊपर ग्रेड पर होंगे, पहले इन-, अ, अ, रिटन टेस्ट में उनको इंटरव्यू के लिए भेजा जाएगा, फिर इंटरव्यू में जो है वो देखा जाएगा, बारी-बारी से देखा जाएगा कि कौन आगे है और कौन पीछे है। ये बात ध्यान रखिएगा। देखिए अगर बात करते हैं किसकी, पेपर टाइप की, अगर अपन बात करते हैं कि क्या पेपर टाइप होता है, तो पेपर टाइप क्या होता है इसका, पेपर टाइप होता है एमसीक्यूज, ठीक है। एमसीक्यूज का मतलब क्या होता है यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूं। एमसीक्यूज का मतलब होता है multiple, multiple choice, choice questions. Multiple choice question का मतलब कि आपको एक क्वेश्चन दे दिया हमने, आपको एक क्वेश्चन दे दिया, मान लीजिए कि यहां से लेके यहां तक कोई भी क्वेश्चन लिख रहा है, ठीक, एक क्वेश्चन दे दिया, और फिर हमने आपको ये दे दिया, एक ऑप्शन दे दिया एक्स, बी ऑप्शन दे दिया वाई, सी ऑप्शन दे दिया जेड और डी ऑप्शन दे दिया क्यू। तो अब इसके बॉक्सेस बना दिए कि अब बताओ इनमें, इन चारों में से कौन सा एक ठीक है, उसको बोलेंगे एमसीक्यूज मल्टीपल टाइप्स क्वेश्चन। समझ में आ रही बात कि नहीं आ रही है, कौन सा मल्टीपल टाइप्स क्वेश्चन। देखिए और एक बहुत शानदार चीज मैं आप लोगों को बताता हूं अभी कि आज की डेट क्या है, आज की डेट क्या है, टेस्ट डेट क्या है, 19 जुलाई है, सॉरी 19 जून है, ठीक है। और आज की डेट क्या है, 28 अप्रैल है। कितना है, 28 अप्रैल है। अब देखो 19 और 28 अप्रैल में, 28 अप्रैल और 19 जून तक तुम लोग टाइम को कैलकुलेट करो तो हमारे पास में एक महीना 22 दिन है। कितने हैं, एक महीना 22 दिन हमारे पास में मौजूद हैं, या फिर आप 7 हफ्ते कह सकते हैं, या फिर आप 52 डेज कह सकते हैं। मैं वादा करता हूं इस चीज का कि आप अगर पढ़ते हैं कायदे के साथ में तो एंट्रेंस कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, आप निकाल सकते हैं। लेकिन उन लोगों के लिए बड़ी बात नहीं है जो पढ़ते हैं, उन लोगों के लिए बहुत बड़ी बात है जो नहीं पढ़ते हैं, क्योंकि कोई खेल भी नहीं है, कोई थाली में परी हुई चीज नहीं है कि आप आएंगे खाएंगे और चले जाएंगे। आपको मेहनत करनी है बेटा, हमारे इस इनिशिएटिव को आगे तक पहुंचाना है। YAC चाहता है कि आपके शानदार तरीके से बहुत सारे सिलेक्शन YAC दे। बातें समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? मेरी चीजों को देखिए, समझिए आप।
ठीक, तो आपके पास में एक महीना 22 दिन मौजूद है, 52 डेज मौजूद हैं, 7 वीक्स मौजूद हैं। अभी से सारी चीजों को छोड़कर एग्जाम आप सभी लोगों के हो चुके हैं और एंट्रेंस की प्रिपरेशन के अंदर लगी है। इंशाअल्लाह रहमान सिलेक्शन निकलेगा। देखिए आगे बात करते हैं इंग्लिश मीडियम की। यहां पर दो तरीके के मीडियम्स होते हैं, एक इंग्लिश मीडियम होता है, दो तरीके की मीडियम की बात करते हैं, एक इंग्लिश मीडियम होता है, एक उर्दू मीडियम होता है। हमारे पास में इंग्लिश मीडियम के लिए देखिए, इंग्लिश मीडियम के लिए एस टी एस है, एस टी एस स्कूल है, बॉयज़ का है, ये 40 सीटें हैं, बॉयज़ बना दे रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद में एएमयू सिटी स्कूल है, अब महाराणा प्रताप के नाम से जाना जाता है, एएमयू सिटी स्कूल है, ठीक है, 40 सीटें हैं इसके पास में। कितनी सीटें हैं? 40 सीटें हैं, ठीक, ये भी बॉयज़ का है। उसके बाद में एएमयू गर्ल्स स्कूल है, गर्ल्स स्कूल है, इसमें 40 सीटें हैं। उर्दू मीडियम की अगर बात करते हैं तो उर्दू मीडियम के पास में हमारे पास में AMU, AMU Aligarh Muslim University city school, city school boys, यहाँ पर हमारे पास में कितनी सीटें हैं? 45 सीटें हैं। और एएमयू सिटी स्कूल गर्ल्स, यहाँ पर हमारे पास में कितनी सीटें हैं? 40 सीटें हैं। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? देखो ये पूरा का पूरा प्रॉस्पेक्टस मैंने आप लोगों के सामने पेश किया है और हर एक चीज़ मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पर बताई है कि आखिरकार किस तरीके से पूरा का पूरा एंट्रेंस जो है वो आप लोगों को करना है, ठीक है। देखिए मैंने आपको हर एक चीज़ समझा दी, मैंने आपको हर एक चीज़ बता दी है यहाँ पर हमारे पास में। मैंने आपको टेस्ट का सिलेबस बताया, मैंने टेस्ट का पैटर्न आप लोगों को समझाया, ठीक है, मैंने टेस्ट का पैटर्न आप लोगों को समझाया, एक एक चीज़ मैंने आप लोगों को समझाई है। मैंने आपको ये बताया है कि किस तरीके से एंट्रेंस निकलेगा। देखिए एंट्रेंस निकालना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, मैं फिर बार बार आप लोगों से चीख चीख कर वाली बात कह रहा हूँ, बस आपको सिंसियरिटी, पंक्चुअलिटी के साथ में हार्ड वर्क करना है। देखिए हार्ड वर्क बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप लोग अभी से सारी चीज़ों को सीखिए, आप एक बार सोच कर चलिए कि भाई मुझे एंट्रेंस निकालना ही निकालना है, have to qualified the entrance examination, मुझे करना है किसी भी कीमत पर। बस अल्लाह ताला आपके साथ है, हमारा फुल सपोर्ट है। आप इस वीडियो को, अ, बहुत ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और वाई ए सी के साथ में बने रहें। इंशाअल्लाह रहमान सिलेक्शन ज़रूर निकलेगा। Thank you very much for today.